पुनिया जी बात करते हैं इसके हाइब्रिड की। अब हाइब्रिड में हम बात करते हैं एडवांटा कंपनी का एक हाइब्रिड है राधिका और दूसरा है नव्या। तो हम राधिका के बारे में बात करते हैं। राधिका की जो वैरायटी है ये एक तो आपका येलो मोज़ेक जो वायरस भिंडी में आता है उससे इसमें नहीं लगेगा, ये इसके टॉलरेंट वैरायटी है। इसकी खूबी क्या है इस वैरायटी की कि ये चार से पाँच इसमें शाखाएँ निकलती है और जो बहुत ही ज़्यादा फ्रूटिंग होती है। अब दूसरी इसी की वैरायटी है नव्या, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है।
नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर ओम पूनिया आप सभी का Bhartiya Krishi Lok यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो साथियों, जैसे फरवरी का माह चल रहा है और फरवरी के माह में भिंडी की बुवाई बहुतायत रूप से की जाती है, तो भिंडी की वैज्ञानिक विधि से खेती करने के बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ बने हुए हैं डॉक्टर प्रदीप सहरावत, उत्तर प्रदेश कृषि विभाग से। आइए हम उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार पुनिया जी।
डॉक्टर साहब, आज हमारे किसान भाइयों को आप भिंडी की खेती के बारे में बताइए कि किस प्रकार हमारे किसान भाई उससे अधिक से अधिक लाभ ले सकें।
देखिए पुनिया जी, आज हम बात करेंगे भिंडी। भिंडी सब्जियों में एक अपना बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है। सब्जी के साथ साथ आजकल भिंडी की कैनिंग, फ्रीजिंग भी की जा रही है। दूसरा जो भिंडी का तना है और इसकी जड़ है, इसको गन्ने से जो गुड़ बनाया जाता है उसको साफ़ करने के लिए एक नेचुरल क्लीनर इससे तैयार किया जा रहा है। दूसरा भिंडी की जो रेशे है उसे रस्सी बनाई जा रही है, तना और जड़ से इसके पेपर भी तैयार किया जा रहा है। देखिए पुनिया जी, जो भिंडी है, भिंडी का ये उपयुक्त समय है लगाने का, क्योंकि अब जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर भी अब बढ़ गया है। अगर हम बात करें इसके टेम्परेचर की तो 20 से 25 डिग्री टेम्परेचर इसके लिए अच्छा होता है, इसकी उपज के लिए और बढ़वार के लिए भी। दूसरा, अगर टेम्परेचर डाउन रहता है, अगर 15 से नीचे टेम्परेचर रहेगा तो इसका जर्मिनेशन बहुत ही कम होता है। तो इसलिए जो फरवरी का माह है और मार्च का माह, इसमें हम अगेती प्रजातियों की हम बुआई कर सकते हैं। ये भिंडी दोनों सीज़न में हम लेते हैं, एक तो बरसा बरसात के सीज़न में भी और ग्रीष्मकालीन में भी। तो इस सीज़न की भिंडी का हमें उपज अधिक मिलेगी।
तो डॉक्टर साहब, हमें ये बताइए कि क्या हम ऑफ सीजनल भी भिंडी की प्रजाति बो सकते हैं? कोई ऐसी प्रजाति है जिसे आपने लोट नल का बताया था, उसके माध्यम से भी हम ऑफ सीजनल भिंडी की खेती कर सकते हैं?
जी पुनिया जी, इसकी हम ऑफ सीज़न में भी हम बुआई कर सकते हैं। इसके लिए आपको लो टनल में आप जनवरी माह में इसकी बुआई कर सकते हैं। देखिए पुनिया जी, इसको हम सभी तरह की भूमियों में हम इसको उगा सकते हैं, लेकिन हमें ध्यान ये रखना है, एक तो हमारी मिट्टी का जो पीएच है वो ज़्यादा एसिडिक ना हो और ज़्यादा क्षारीय भी ना हो। पुनिया जी, अब हम बात करते हैं इसकी भूमि को किस तरह से तैयार करें। जैसा आप ये अभी खेत देख रहे होंगे, ये आलू का खेत है, इसमें अच्छी नमी भी है, तो इसको एक तो अच्छी तरह से इसकी जुताई हम कर लें, जिसमें ये आप ढेले देख रहे हैं इनको अच्छी तरह से आप जुताई कर करके भूर-भूरी बना लें। दूसरा, आपका जो गोबर की खाद है अस्सी से सौ क्विंटल प्रति एकड़ आपको इसमें डालनी है। तो उसको आप डाल करके खेत में अच्छी तरह से मिला दें। दूसरा, इसी समय पर आपको भूमि का उपचार भी करना है। इसमें आप ट्राइकोडर्मा ले सकते हैं ढाई के जी पचास से साठ के जी गोबर की सड़ी हुई खाद में उसको मिला करके आप उसको तैयार कर लें। छायादार स्थान में किसी बरामदे वगैरह में रख करके उसको तैयार कर लें। उचित नमी उसमें रहनी चाहिए, वो छः से सात दिन में वो तैयार हो जाता है। दूसरा, जब आप खेत की अंतिम तैयारी की ओर बढ़ रहे होते हैं तो उसी समय पर आप 12 से 15 केजी नीम की खली का भी इसमें प्रयोग करें, जो आपको फंगस जनित जो रोग है, भूमि से जो लगने वाले रोग हैं, उनको रोकने में मदद करेगा। देखिए पुण्य, जब हम बात करते हैं इसकी बुआई की विधियों की, एक तो फ्लैट मेथड में भी हम इसकी बुआई कर सकते हैं। लाइन से लाइन की दूरी आपको कम से कम 30 सेंटीमीटर रखनी है, पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर। दूसरा, आप इसकी जो बुआई है मेड़ पर भी कर सकते हैं। मेड़ में आप एक फीट की दूरी मेड़ से मेड़ की रखें और मेड़ के दोनों तरफ, जैसे आप मेड़ है तो दोनों तरफ उसके आप इसमें बीज लगाएँ और पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर रखें। अब हम बात करेंगे पूनिया जी, ये बहुत ही अच्छी फसल होती है, ये कैश क्रॉप में जो आती है हमारी भिंडी। तो जैसे हमारा एक गन्ने का क्षेत्र है तो हम इसमें सह फसली भी ले सकते हैं। उसके लिए आप गन्ने की जो हम कुंड निकालते हैं तो दो कुंड में हम गन्ना लेंगे और तीसरे कुंड में हम, हम भिंडी लेंगे। इसका हमें कई तरह से लाभ मिलेगा। भिंडी क्या है, एक तरीके से ट्रैप क्रॉप होती है। जो आपकी गन्ने की जो फसल होती है, जब अर्ली शूट बोरर आता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी भिंडी पे अटैक करेगा, नहीं कि गन्ने पे। इससे आपकी जो है कीटनाशक की भी बचत होगी।
डॉक्टर साहब, हमें इसके बारे में ये बताइए कि इसकी कौन कौन सी हाइब्रिड आ रही हैं जो कि किसानों को अच्छी यील्ड दे सकें।
पूनिया जी बात करते हैं इसके हाइब्रिड की। अब हाइब्रिड में हम बात करते हैं एडवांटा कंपनी का एक हाइब्रिड है राधिका और दूसरा है नव्या। तो हम राधिका के बारे में बात करते हैं। राधिका की जो वैरायटी है ये एक तो आपका येलो मोजेक जो वायरस भिंडी में आता है उससे इसमें नहीं लगेगा, ये इसके टॉलरेंट वैरायटी है। इसकी खूबी क्या है इस वैरायटी की कि ये चार से पाँच इसमें शाखाएं निकलती है और जो बहुत ही ज़्यादा फ्रूटिंग होती है। अब दूसरी इसी की वैरायटी है नव्या, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। अब हम दूसरे हाइब्रिड की बात करते हैं जो है सिंजेंटा कंपनी से। इसमें ओ एच एक सौ दो ये भी बेहद अच्छे हाइब्रिड है और उपज इनकी भी बहुत ज़्यादा है। अब तीसरे हम बात करेंगे V N R. V N R का 909 एक हाइब्रिड है, बहुत ही अच्छा है। दूसरा इसका दीपिका है, ये दोनों येलो मोजेक वायरस से फ्री है, टॉलरेंट वैरायटी है। अब हम बात करते हैं बायोसीड। बायोसीड का एक आभा के नाम से हाइब्रिड आता है, वो भी बहुत अच्छा हाइब्रिड है।
आगे जेके सीड, जेके सीड में आपका जेके ओ एच तिहत्तर पंद्रह, ये जितने भी मैंने हाइब्रिड बताए हैं बहुत ही अच्छे हाइब्रिड है, सभी टॉलरेंट वैरायटी है। इसमें किसी में भी येलो मोज़ेक का जो प्रभाव होता है बहुत ही कम देखने को मिलता है। बात करते हैं खाद एवं उर्वरक की। इसके लिए देखिए आप 60 केजी आप इसमें यूरिया का प्रयोग करें, 40 केजी डीएपी का प्रयोग करें और 25 केजी आप म्यूरेट ऑफ पोटास। इसी के साथ साथ आप एक किसी अच्छी कंपनी का 10 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट का एक मिक्सचर भी आप अवश्य प्रयोग करें। अगर आप फास्फोरस की मात्रा रामबाण से दे रहे हैं तो वहाँ आपको इसकी डोज डबल कर देनी है। दूसरा, आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं देने होंगे क्योंकि इसमें सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट आपको रामबाण से मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इसकी बीज दर की। तीन से चार के जी सीड रेट रहेगा प्रति एकड़ हाइब्रिड के लिए। अगर हम बात करते हैं सामान्य प्रजातियां की, अगर हम बात करें तो वहाँ पर आपका सात से आठ के जी बीज प्रति एकड़ लगेगा। किसान भाई एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, बुआई से पहले बीज का उपचार अवश्य करें। इसके लिए आप ट्राइकोडर्मा विरिडी, मैंकोजेब है, कार्बनडिज्म है, थीरम है। ट्राइकोडर्मा से आप चार ग्राम प्रति केजी के हिसाब से सीड ट्रीटमेंट करें और ढाई से तीन ग्राम आपका मैंकोजेब है, थीरम है, इनसे बाविस्टीन है, इनसे आप सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। बीज उपचार से किसान भाइयों आपको पहला लाभ तो यही मिलेगा, जब आप अपनी बुआई कर देते हैं भिंडी की तो जो आपकी नर्सरी ये सीडलिंग्स होती है, यंग सीडलिंग्स जो होती है, उसमें डंपिंग ऑफ एक बीमारी आती है जिसमें पूरे के पूरे पौधा गर्दन से टूटकर नीचे गिर जाता है। तो ये बीमारी आपकी नहीं आएगी अगर आप सीड ट्रीटमेंट कर लेंगे।
डॉक्टर साहब, हमारे किसान भाइयों को ये और बताइए कि बुवाई के समय हम कौन सी दवाई का प्रयोग करें जिससे कि भिंडी में खरपतवार नियंत्रण किया जा सके।
देखिए पूनिया जी, खरपतवार नियंत्रण बेहद ही महत्वपूर्ण बिंदु है। हमारी फसल जो है 30 से 35 दिन खरपतवार रहित होनी चाहिए। इसके लिए हमें 3.3 लीटर के हिसाब से पेंडामिथालिन का प्रयोग अवश्य करें। इसका प्रयोग में सावधानी ये रखनी है कि आपको बुआई के 72 आवर्स यानी कि तीन दिन बाद तक आप इसका स्प्रे करें, ये तभी प्रभावी रहता है।
तो साथियों, जैसे आपने देखा कि डॉक्टर प्रदीप सहरावत जी ने भिंडी की वैज्ञानिक विधि से खेती कैसे करें उसके बारे में बताया। उसके उत्तम हाइब्रिड जो हैं जैसे राधिका हो, नव्या हो, जीरो एच एक सौ दो हो, पाँच सौ सत्रह हो या वी एन आर की नौ सौ नौ हो आदि के बारे में विस्तार से जानकारी दी। यदि हम इन हाइब्रिड को लगाते हैं और वैज्ञानिक विधि से खेती करते हैं तो हम प्रति एकड़ 50 से 70 कुंटल प्रति एकड़ की उपज ले सकते हैं।
तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें जिससे कि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। इसी के साथ दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय जवान, जय किसान।